कि नमस्कार वियर्म न्यूज में आप तब ही का स्वाकत है मैं हूँ रंजना दवे देश दुनिया की छोटी बड़ी खबरों से पहले आईए नज़र दालते हैं आज की हेडलाइन्स पर कतर में भारते 9 संजिकों की सजाए मौश को बदला कैद में भारत सरकार को मिली बड़ी शपलता गुजात में करोणा के 66 एक्टिव मामले दर्ड जे एन वन वेरिंज के अब तक कुल 36 मामले हुए दर्ड और वरोद्रा की बर्शाती कास में स्खोड़ा जाता है व्रैनिस का बीसित पानी सफाई के पती बीम्सी उदाती कतर में आठ पूरु सेनिकों को सुनाए गई मौट की सजा को रोकने में भारत सरकार को साहता मिली है कतर में कथित तौर पर जासुसी के आरोपी आठ पूर भारती नौसानिकों की फसी की सजा पर वहां की अदालत ने रोक लगा दी है अब सजाय मौट की जगे इन भारतियों को जेल में रहना होगा भारती विदेश मंतराले ने इसकी पुष्टी की है कतर की कोर्ट ओफ अपील ने फैसला गुरुवार को सुनाया भारती विदेश मंतरे ने इस पर कहा कि फैसले की डिटेल्स का इंतजार है इसके बाद ही अगले कदम पर विचार किया जाएगा सुनवाई के दौरान भारत के अमबसेडर अदालत में मौजूद थे उनके साथ सभी आठ परिवारों के सदसे भी थे भारत ने इसके लिए स्पेशल काउंसल नियुक्त किये थे हाला कि फैसले की विस्ता से जानकारी अभी नहीं दी गई है गुजरात राज में कोरुना के मामलों में लगातार बड़ोती दर्ज की जा रही है जिसमें से 22 मरीजों के स्वस्त होने की जानकारी मिली है वही 14 मरीज हो आइसोलेशन में है अभी तक राज में कुल 8,426 कोविट टेस्ट किये गए है जिसमें से 99 पॉजिटिव पाए गए पॉजिटिविटी रेट 0.86 प्रतिशत रही राज में सिर्फ दो कॉरोना पॉजिटिव मरीज अस्पताल में इलाज ले रहे है प्रशासन द्वारा कॉरोना JN1 वेरियंट से घवराने की या चिंता करने की जरुरत नहीं परंतु सत्रक्ता रखने की जानकारी लोगों तक पहुँचाई जा रही है राज में कॉरोना से संकर में 66 एक्टिव केसिद हैं जिसमें एहंदाबाद में 47, राजकोट में 10, गानी नवर में 4, धाहोद, गीर, सोमनात, कर्ष, मूर्भी और साबरकाथा में एक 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 एक्टिव मामले हैं राज में प्रतेक कॉरोना पॉजिटिव मरीज का जिनोम सिक्वेंसिंग किया जा रहा है एटले यहां गुजरात नी अंदर आजनी तारीके जे एडवाइजरी जाहर भुतकार मां करी हती यह अमल व्यक्ति गत्रीते सववे गुजरात ना नागरीकों यह न साथ करी अने जे लोकों को मोर्बिड छे तो ए पोते पोता नी स्वाइम सिस्त पाड़ी अने आ करे तो बदार सारोश पहला में कईयो तुके जेन सिरीज नो बेरियंट आपना त्या इया जोवा ने थी मले आपना त्या थे यह इया जी बी आरसी मा जारे जिनम सिक्वंसिंग मा जाए से एना पची ये टेस्ट करवा माटे दिल्ली पन जाए से ने कन्फरम थे ना आवे एना पची ज आपनने ख्याल आवे जे वकते में कईयो ये वकते ओफिशली एक पन जेन सिरीज नो बेरियंट कोईपन कोरोना केस मा मालूम पड़े नो तो एना काराने मारू स्टेटमेंट परन्तु जेव उपर थी दिल्ली थी कन्फरम थे ना आवे एटले आपने जाहर करू कि आपना त्या ये जेन सिरीज ना वेरियंट वाड़ा केस जो आमड़े आवकत में वाइबरांट पन खूब मोटो अने खूब लाखो करोडो ना गुजात के वडोद्रा में भाइली की बरसाती कांस में ड्रैनेज का दूशित पानी छोड़ा जाता है ऐसे में इस कांस को जल्द से जल्द ढपने की जुरूरत जताई जा रही है गुजात की वडोद्रा शहर में बारिश के पानी की निकासी हमेशा ही एक बड़ा मुद्धा रहा है आदे गंटी की पारिश होती है और वडोद्रा शहर पानी में डूप जाता है और इसलिए पानी की निकासी के लिए जगे जगे बनाई गई है बरसाती कांस लेकिन बरसाती कांस का इस्तमाल बरसाती पानी के निकाल की बज़ाए गंद की फैलाने में जादा होता है फिलाल मैं जहां हूँ वो भाईली कांस है जहां से एक लंबी कांस गुजरती है और बरसात में तो यहां क्या होता है वो आप सब जानते ही है लेकिन आम दिनों में भी आसपास के बिल्डिंग के जो बिल्डर है उनकी पैपलाइन सीधी सीधी बरसाती कांस में छोड़ी गई है बरसाती कांस में गटर का पानी ड्रेनेश का पानी कभी भी नहीं छोड़ा जाना चाहिए यह नियम है लेकिन अगर आप मेरे पीचे देख पा रहे हैं तो आसपास की इमारतों का पानी धडल ले से भाईली कांस में छोड़ा जा रहा है भाईडी की बरसाती कांस में गंदिकी की भी भरमार है आसपास की जुशाडियां है वो भी उसमें डाली गई है यहां पानी में निकलने वाली बेल उगाई है और कच्रों की यहां भरमार है ऐसे में भरसाती कांस का इस्तमाल कहां और कैसे हो सकता है उस पर एक बड़ा सवाल या निशान है पानी में उगने वाली बेल ने इसकदर अपना ऩजमा दिया है कि यहां से पानी की निकासी काफ़ी मुश्किल है ऐसे में बरसात में यहां यह जो इलाका है पूरा पानी में डूप जाता है यहां कई फीट पानी भर जाता है जो कई दिनों तक नहीं उतरता है और यहां लाखों करोड़े रुपए के फ्लेट लेने वाले लोग उसी पानी में से गुजरने के लिए मजबूर होते हैं भाईली कास की गंदगी की पड़ताल करने विएनायम की टीम जब वाड नमबर दस की ओफिस पहुची तब यह वहां मौजूद महिला वाड ओफिसर को इसके बारे में कुछ खास जानकारी नहीं थी बाद में उन्होंने थोड़ा सोच विचार कर बता की इंजिनिरिंग डिपार्टमेंट में लग सकता है जब हमने आसिस्टन्ट कारेकारी इंजीनियर नरिष रबारी से इस पर संपर्क करने की कोशिश की तो उन्होंने ये कहा की मैं اسी इलाके में हूँ हम ने कहा कि हम वहीं आपसे आकर मिलते हैं लेकिन अब वो हमारा फोन भी नहीं उठा रहे हैं यानि कॉर्पोरेशन के जिम्मेदार करमचारी या अधिकारी इस मामले कोई जवाब देने के लिए तयार नहीं है वैसे साइस हमीती के अध्यक्ष टॉकर शीतल मिस्री से जब इस बारे में हमने सवाल पूछा तब उन्होंने इस कांस का काम जल सजल निप्टाने की बात जरूर कही है कुझरा की वड़बरा शहर में नागरिकों को सुविधा देने के लिए कई विकास कारिये शुरू किये गए हैं कई विकास कारिये सालों से चलते जा रहे हैं लेकिन पूरे नहीं हो रहे हैं जिसके चलते नागरिकों को असुविधाओ का सामना करना पड़ता है ऐसा ही एक काम है भाईली सिवासी वाली जो बरसाती कांस है जिसमें गटर का पानी नहीं छोड़ना चीए लेकिन ड्रैनिश के कनेक्शन दिये रहे हैं और बिल्डर अपना ड्रैनिश का पानी उसमें छोड़ते हैं जिसकी वज़ए से उसमें गंद की बढ़ रही है इस पर स लोग डेवलप्ट एरिया नहीं था लेकिन अब बहुत सारे लोग रहने भी आ गए हैं लोगों के स्वास्त पर कहीं न कहीं असर पड़ रहा है किस तरह का एक्शन जल से जल दिया जाए ताकि नागरीगों को कॉर्पोरेशन सुविधा दे सके प्रिया टॉकिस से लेके ब घंदा पानी बह रहा है एक हां समय से उसको जल से जल करने का कार्य McD इसको जल करने का का पूरा किया जाएगा आज की तारिक में revenue capital budget में काम रखा गया जैसे ही अमृत की ग्राइंट आती है एक काम को RCB से अमृत की ग्रांट में तबदिल करके जल से जल काम पूरा किया जा क्योंकि बहुत वक्त से यह कॉंट्राक्त बदल बदल के अधिसर कॉंट्रक्टर को दिया जा रहा है अभी तक इसका टेंडर प्रक्रिया होगा आगे की जानकरी दी जाएगा काम चल रहा है प्रिया टॉकिस तक वे स्लैप कौ स्लैप ढ़क दिया और आगे का बाकी है है इसको फेसवाइं करते हैं को प्रिया से तक का का हैूं का कॉर्ण को उसको चल्या आशा करते हैं कि अगला मौनसून वो बरसाती कहां से ढख जाए ताकि वहां रहने वाले लाखो करोड़ों रुपए खरीद कर फ्लैट लेने वाले लोगों को सुविध हमल सके। गुजात के वडुद्रा में छाणी जकातना का निकट चार साल की मासुम बच्ची की 10-15 फिट गहरे गड़े में गिर कर दुखत मौत होई है। वडुद्रा के छाणी जकातना का निकट योगी नगर टाउंशिप के पास एक बच्ची के बोर्वल में गिरेव होने का कॉल फायर बिगेट को मिला था। चार साल की टपूर रॉय खेलते खेलते अचानक 10-15 फिट गहरे गड़े में फस गई थी जिसकी रेस्क्यू कारवाही पुलिस और फायर बिगेट द्वारा शुरू की गई लेकिन बच्ची को बचाया नहीं जा सका। यहां खेत में मजदूरों को रहने के लिए कमरे बनाये जा रहे थे, कमरे की पाइलिंग के लिए 12 इंच के गड़े खोदे गए थे, जिसमें खेलते खेलते बच्ची फैंसिंग तार से अंदर जाकर गड़े में गिर गई, दमकल विभाग ने इस बच्ची को बच्चाने क करमचारियों द्वारा रेस्क्यू करी खाड़ा माती हमें होस्पिटल लाइस करें से गड़्डा में कुछ नहीं ढखा तो मेरा लर्की खेलने गया और लर्की वहां बगगी घड़्डा है, हम लोग बहुत कोशिस किया और रोश्ची लगा कि नहीं उठा बाया, सब साल ल गुज्रात के हमदाबाद में ट्रांस स्टेडियम के विशाल ग्राउंड में मुख्य मंत्री भुपेंद्र पचेल द्वारा खेल महा कुम्ब का शुभारम किया गया, खेल महा कुम्ब की शुरुआद 2010 में की गई थी, 2010 में 15 लाग खिलाडियों के साथ आयोजित, खेल महा महा कुम्ब में 45 करोड की इनाम राशी वित्रन करने का नर्ने लिया गया है, खेल महा कुम्ब में दिव्यांगों को भी प्रोचसाहन दिया जाता है, खेल महा कुम्ब 2.00 में नई शुरुआद की गई है, जिसके चलते तालुका में विजेता खिलाडियों को भी राशी के बीच, स्पोर्ञ दिव्यांग किनाडियों के लिए स्पेशुन महा कुम्ब किया जाएगा और पूरे वर्ष के दोरान विवित खेल इस परधाओं का आयोजन किया जाएगा। खेल महाकुम्ब के शुभारम के मौके पर भव्य आयोजिन किया गया, इस आयोजिन में बच्चों से लेकर बढ़ों तक सभी को शामिल किया गया, खेल महाकुम्ब के इनाउगरेशन पर खुबसुरत वेशभूशा में गर्बा प्रस्तुत किया गया आदिवासी डांस ने लोगों का मन मोह लिया, वहीं छोटे छोटे बच्चों ने मलखम के कर्तव दिखा कर लोगों को अचरज में डाल दिया, इन लोगों के खुबसुरत परफॉरमेंस देखकर वहां मौजूद सभी लोग मनतमुब्ध हो गए यह मैंने वांग्जू चाइना में जो चैस का इवेंड था एशियन पेरागेम्स उसके अंदर मैंने देश के लिए एक गोल्ड और ब्रॉंज मेडल हादल किया है इनाम जीतके अच्छा लग रहा है और फाइनली सरकार का आशिरवाद भी अभी हमारे पर आने लगा है पडिकुलर ब्लाइंड चैस के लिए तो और भी अच्छा लग रहा है मैंने अभी पैराइशन गेम्स जो फोर्ट पैराइशन गेम्स हुआ था चाइना में ऑक्टोबर में उसमें दो गोल्ड मैडल्स शत्रंज में चैस में जीते थे मुझे बहुत अच्छा लग रहा है जब देश के लिए मैडल जीते हैं और आप अपने मतलब गुजराट का और देश का प्रतिने दित्व करते हैं और वो प्रतिने दित्व जब सफल ओजाता है जब आपकी महनत रंग लाती है तब बहुत अच्छा लगता है और जितने भी मतलब लोगों की दुआएं, आशिरवाद या सबका जो टीम वर्क राय सबका सहकार है वो भी फली भूत होते हुए दिखता है तो बहुत अच्छा लगता है तो आज ये खेल महाकूम का जो आयोजन हुआ और इसमें जो भी इनाम राशी प्रस्तूत की गई तो बहुत प्रोटसाहन जाना के ये चीज़, खेल महाकूम के इनोग्रेशन में, खेल प्रतीपा पूरुसकार में, जो पैरा एशन गेम्स में जो मैडल जीत के आये थे, उनका सन्मान किया गया है और उनको रोकट पूरुसकार मिला है तो उसके लिए मैं गुज़ाद का इनकी घश्राल, और जो बढ़ज़ाद गव कर दो, तो परकूर start-णेज़, टो रहे हों। अगर आत्मविश्वास है और आप आतमविश्वास में ह 그래도 वुलिषओं के चीज़ गवारिय गया हैं तर रंक हरी महाकूम के थे, हमेड़ बंतिन जहांड़ पटेल, क्रह राज्यमंत्री, हर्ष संग्वी, एहमदाबाद की मेर प्रतिबाजयन, नेता, अधिकारी और गर्मान्य उपस्तित रहे। इस मौके पर एशियन गेम्स में राष्ट्री और अंतरराष्ट्री इस्तर पर विज़ता रहे खिलाडियों को पुरुसकार देकर सम्म सक्तिदूत्य योजना करके गुजरात गुवर्मेंट किया है, उसमें से प्लेयर्स को बहुत अच्छा बेनिफिट मिलता है, जो जैसे कि अपने देश और आउट ओफ कंट्री ट्रेनिंग के लिए बाहर जाना पड़ता है, तो वह भी खर्चा मतलब गॉर्मेंट देते है तो जैसे कि प्लेयर्स खेल खेल के बाद में क्या करेंगे, तो उसको देख के मतलब गॉर्मेंट ने येभी डिसीजन लिया की जो जैसा मेल देगा तो उसके बाद उसको मचलब उसी केटेगरी की सबसे क्लास थ्री, क्लास टू, क्लास वन उस तरह जोब दिया जाएगा, जैसे कि मैंने एशन गेम्स में मेडल दिया तो गवर्णमेंट ने मुझे पुलिश डिपार्टमेंट और डायरेक्ट डिवैस्पी की जोब दिये तो मतलब ये बच्चों के लिए बहुत अच्छा है कि खेल के भी मतलब ऐसा जोब मिल रहे तो मतलब और मेहनत दूसरे बच् गयर मुझे दो मार्टी और में पके हैस्पी कंई पूड़ ब हैसे लिए एंधिंड दा मध्या श्यूम खेंकप घ्डब ऑ में अमध्य ञुड़े इसक उड्वेंड की बच一个 कि बच्वेर अश है पुश स Tai helps must Tabii इ Tou 전 ईूसी के अवीड र vedere बारत ले रहा है एले अंग्डाई चले, साथ चले, साथ बढ़े, साथ बढ़े, देश मेरे, देश को ले जाए, नई दिशा की ओर, आपका जोई, भारत का जोई दर्शनम ओशन, वरोद्रा के गोध्री वासना रोड पर 4BH के स्काई विलाज आदुनिक्ता की परिकल्पना को साकार करता है दर्शनम ओशन, आलिशान प्रोजेक्ट, जहां आपको खुद का घर लगेगा 5-star hotel वरोद्रा सिटी के प्राइम लोकेशन, ग्रीनरी के बीच स्टानिंग, एस्थेटिक, लग्जिरिस रेसिदेंस सभी बैडरूमे अटेच, वाश्रोम, ग्रीन स्पेस के साथ बालकनी, फूल वेंटिलेशन, पारकिंग, लिफ्ट, किट्स प्ले एरिया, स्विमिंग पूल, क्लब हाउस, इंडो गेम्स, गारण, फायर सिटी सिस्टम और आपकी प्राइवसी का भी रखा गया है खास ख्य से ज्यादा ऐसे अकाउंट्स ऑडिट में सामने आये हैं, जो इस्तेमाल ही नहीं हो रहे हैं, क्या है इन अकाउंट्स की हकीकत, आएए जानते हैं आउडिट विभाग के ध्यान में आये थे, जबकि 2022-2023 में 20 और खाते सामने आये हैं, एसमी यांकडा एक सुतरपन तक पहुंच किया है, जिसमें 54.25 करोड की नगध पड़ी हुई है, एक और वडोधरा कॉर्पोरेशन विकास के कामों के लिए राजसरकार की ग्रांट प नागरीकों को कुछ और सुविधाएं दी जा सके, गुच्रात की वडोधरा शेहर में कॉर्पोरेशन तुवारा अलग-अलग विकास कारियों पर काम किया जाता है, ताकि नागरीकों को बुनियादी सुविधाएं प्रतान की जा सके, वडोधरा महानगर पालीका पर कई तरह के सवाल भी उठते रहे हैं उन्हीं में से एक सवाल है कि करीबं डेड़ सो से जादा खाते हैं जिसमें करीबं चौवन करोड की रकम पड़ी है जो पाली का द्वारा इस्तमाल नहीं की जा रही है क्या है इस पूरे मामले की सचा है यह जानने मैं पड़ोदरा महानगर के जानने मैं पाली का पहुंची हुई है और चीफ अकाउंटन संतोष तिवारी जी में असाथ है उनसे पूछेंगे कि आखिरकार यह जो खातों की बात चल रहे है कॉर्पोरेशन के डेड़ सो से जादा उसकी हकीकत क्या है सरी डेड़ सो से जादा खातों की बात चल रही है क्या सचाइब यह VMC के official accounts है जो VMC के books of accounts में बोल रहे हैं और audit report में भी यह आता है यह सारे account ऐसे हैं यह जो last 15-20 सालों से account जो समय समय पे हम लोग banking बदलते रहते हैं हमारा collection banker बदलता रहता है तो उस समय हर department सरलता रहे हर department का हिसाब किताब रखने में इसलिए individual department wise account open करते हैं जब banking shift होता है तो हम लोग दूसरे banks में जाते हैं अब उसमें क्या होता है कि हमारे books में for example कोई amount दिख रही है एक समय सते हैं कि for example ward number 1 के account में 50,000,000 रुपिया हमारे books में दिखाई दे रहा है पर real में वहाँ पे नहीं है तो वो क्या हुआ कि for example कोई चेक रिटन हुआ है तो चेक रिटन की एंट्री नहीं डाली है डिपार्टमेंट ने उस टाइम पे या फिर एंट्री जो एंट्री कर रहा है system से transfer होती है तो कभी technical error से दूसरा account ले लिया हो तो यह एक reconciliation का विशय है तो दूसरा जो 153 account है तो उसके अंदर पहले हमारा banking central bank of India collection account central bank of India के पास था फिर आया access bank फिर आया sdfc bank और आज हमारे पास access bank की account है जब हम account open एक हमारे पास आज 50-60 department है तो जब हम कोई नई banking shift करते हैं तो 40-50 account हमको open करने करते हैं हमारा तीन से चार बार banking shift हुआ है तो यह जो banking shift हुआ है तो उसमें जो थोड़े थोड़े amount होते हैं वो है दूसरा फिर हम एक pooling account बनाते हैं कि मानलो हर account का पैसा एक pool account में जाता है और वहां से withdraw करते हैं तो आपको जो यह debit side की entries उन्होंने बताई है पर एक credit side की entry है एक account ऐसा भी जिसमें के 25-30 करोड़ रुपया credit है तो वो चीज consider नहीं किये यह सारे विशे जो है वो reconciliation पे है जो reconcile करने की बाते हैं account बहुत पुराने हैं और time consuming है एक दिन में हमारे साल भर में लाखो transactions होते हैं और कौन से amount कहां गया वो इतना easy नहीं होता है वो चीज हम लोग work out कर रहे है इट इस a time consuming process बट यह consider होगा जितना हमको मिलेगा उतना हम करेंगे और जो नहीं होगा वो हम उसका थू appropriate channel commissioner है या standing committee में मिलके इसका निड़ने करेंगे इस बारे में standing committee भी जानता है commissioner भी जानते हैं और हमारे auditor भी जानते हैं यानि यह सारे जो account है वो 2001 से लेके 2017-18 तक की accounts है so it is a part and process of हर ULB में इतने accounts होते ही है उसको बंद करना चाहिए auditor जी का जो query है वो सही है but for that we need time and we are working for that कितने account जो है वो अभी 2001 का account आज अभी बुलोगे तो वो ढूड़ना इतना आसान नहीं होता है currency entry कहां गई तो working time consuming process है कोशिश करेंगे जितना मिलेगा उतना करेंगे बैंक में उतना about unutilized नहीं पड़ा है इन थातों को अब compile किया जाएगा उसको हम लोग एक एक देख रहे हैं हमारा काम चालू है डेढ़ दो दो पहले भी चालू था हम उसको देखेंगे उसमें से कितने का हमको entries मिल रही है कितनी नहीं मिल रही है क्योंकि हमको यह भी देखना है ना real bank में कितना है real bank में कोई उतना balance नहीं है यह जो मैंने बता है कि जैसे एक ही जगे पे 23 करोड एक अकाउंट में ऐसा है कि 25 करोड प्लस है दूसरे अकाउंट में 25 करोड माइनस है वो nullify हो गया बागी for example last year हमने द तो उससे वो amount कम हुआ तो यह ongoing process है और time लगेगा इसको निकाल करेंगे और time लगेगा और जिसका नहीं कुछ मिलता है तो फिर वो हम appropriate authority के सामने रखेंगे तो यह थे corporation की chief accountant संतोष तिवारी जो कह रहे थे कि जो खाते हैं वो उनकी नजर में है और उस पर लगातार कारवाई हो रही है लेकिन खाते काफी जादा है उससे धीरे धीरे उस पर work out किया जा रहा है और आने वाले समय में इन खातों पर वरोड़ा महानगर पाली का यह नम चभी के लिए गुज्रात के वरोड़ा के वागुड़िया में स्थित स्पोर्ट्स कॉंप्लेक्स में United Way of वरोड़ा द्वारा खुशियों का उत्सव का आयोजन किया गया पिछले 18 वर्ष से United Way of वरोड़ा द्वारा शेहर में खुशियों का उत्सव नामक का स्पोर्ट कंट्रोल का आधि उन्हें भेंट की जाती है United Way of वरोड़ा द्वारा किये गए इस खूब सुरत कारे से अपने मनबसंद गिफ्ट पाकर बच्चों के चहरे पर बड़ी सी मुस्कान देखी गई United Way of वरोड़ा की और से खुशियों का उत्सव जिसके अंदर जो गवर्मेंट स्कूल में जो बच्चे पढ़ाई करते हैं वो बच्चों के साथ United Way 2006 से एक प्रोग्राम करती है जिसमें बच्चों को एजुकेशनल के लिए हम सपोर्ट करते हैं पिकनिक का और्गेनाईस करत जो भी उनको विश है वो आज के प्रोग्राम के अंदर हम लोग खुश्यों का उत्सव गेम्स और वो सबका फन पार्टी आयोजन करके हम उनको ये किफ्ट देते हैं ताकि वो लोग फुल ऑन एंजॉय कर सके उन्हें लगे नहीं कि हम और्फन हैं या सिंगल पैरेंट है भी एक जैसा ही प्लाटफॉर्म मिल पाए यहीं अमारा उद्देश है बड़ोदा के पुर्विस्तार वागोडिया रोल के जो कोर्परेशन के नगरप्रात्युक्सिस्षन समीती के बच्चों उसमें भी खास करके जो अनात बच्चे जो सिंगल पेरेंट्स के बच्चे उ तकाने का जो प्यत्न की आ गया है दो जैसे च्चोटे बच्चों किसी को बेड मींटम्टम खेलना किसी को केरंब खेलनां किसी को पजलना है वह सभी की तैसब मेंWear 500 बसकों के लिए कुछ ने कुछ लाए गिप्ट करण मेंगे हैं गुजरात के वरोदर जिले में तापमान में गिरावट दस की गई वहीं आसमान में कोहरा भी चाया हुआ है इसके चलते यहां का मौसम खुश्णमा हो गया है तापमान में गिरावट के चलते अब शहर में थंद बढ़ने लगी है, सुभे सुभे आसमान में कोहरा छाया रहता है जिसके चलते लोगों को थंद का एहसास होने लगा है सुभह के समय घने कोहरे के चलते visibility कम होने से वहां चालकों को थोड़ी मुश्किलों का सामना करना पड़ा कोहरे के चलते लोगों को धीमी गती से वहां चलाने पड़े बिन मौसम बारिश से किसान परिशान थे ही अब इस कोहरे के चलते कपास सहीत की फसल को नुकसान होने का किसानों को डर सता रहा है। इस कोहरे से फसल को नुकसान होने की संभावना है। गुजात के वरुद्रा के MS University की Arts Faculty के भाषा भवन में इंडियन नौलेज सिस्टम हेतु, Center of Excellence का उद्गाटन किया गया। Center of Excellence का लोकारपन करने का उदेश्य विद्यार्तियों को समगर मामलों की जानकारी देना रहा। इस केंद्र में हर विशय के लिए कोर्स चलाया जाएगा। दो औनलाइन शुरू किये गए हैं। वैदिक गनित सहित वैदिक विज्ञान विशे की online classes शुड़ो की गई हैं यहां विद्यार्तियों के साथ साथ शिक्षकों को भी तालिम दी जाएगी इस मौके पर वी-सी प्रोफेसर वीजे कुमार शिवास्तव गुरुकुल प्रोजेक्ट के राष्ट्री अध्यक्ष दीपक कोईराला टेक्नलोजी फैकलिटी के दीन प्रोफेसर धनेश पतेर आर्ट फैकलिटी की दीन प्रोफेसर आध्या सक्सेना और महानुभाव उपस्तित रहे हमारे बहुत सारे इस्तंब हैं इस सेंटर के पीछे जिसे आप देखिए हमारा बड़ोदा संस्कृत महाविद्याले जो कि सो वर्षों से ज्यादा पुराना है हमारा ओरियंटल इंस्टिट्यूट जिसमें 30,000 से ज्यादा मैनुस्क्रिप्ट हमारे पास हैं इसके अलावा आप देखिए हमारे मूजियम से हमारा अर्किटेक्ट इपार्टमेंट है हमारा और आर्कियूलाजी इपारिप्रटमेंट है हमारे परफ़़ूторииग स्ट आज्पार्टमेंट है हमारा पां आइनरी बात करते हैं तो वो यह तीन शब्दों का एक विशय नहीं है इसमें बहुत सारे विशयों का समावेश है और जब हम लोग राश्ट्री सिक्षा नीती में मल्टी एजुकेशनल रिसर्च यूनिवर्स्टी की बात करते हैं जो कि MSU सिंस इंसेप्शन है उसमें ये सारे आधार इस्तम जो हैं ऐसे सेंटर्स को सफल मनाने में बहुत ही महत्वपूर भूमिका निभाते हैं हमारे जो भी इसके विद्वान प्रोफेसर्स हैं वो इसमें अपनी भूमिका करेंगे आज से हम लोगों ने इस सेंटर से दो ऑनलाइन कोर्स की शुरुआत भी की है जिसका ऑनलाइन रेजिस्ट्रेशन बड़दा शेहर के सभी नागरिक कर सकते हैं उसके लिए ऐसा कोई क्वालिफिकेशन का वशक्ता नहीं है घरेलू मैलाएं होम मेकर्स कर सकते हैं हमारे जो भी रिटायर्ट लोग हैं वो भी सीख सकते हैं इसके अलावा ये मीनली विद्यार्थी में तो फोकस किया ही गया है जो कि हम लोग उनिवर्स्टी के पचपनाजार विद्यार्थियों को सिखाएंगे गुजाग के वडोधरा की भाईली में स्थित ब्राइट स्कूल में वार्शी कुद्सव का आयोजन किया गया। के महत्व को समझाया गया। कारिक्रम में विद्याले के प्राधानाचर्य अभीभावक और विद्याले के डिरेक्टर सौमिल शाह उपस्थित रहे और बच्चों के प्रदर्शन की सरहना की। कि विद्यां कुल में देवा शार्वका येशु शार्वरा। कि विद्या 4 झाल झाल आज दे ब्राइट स्कूल स्टेट बोर्ड वास्तना का एन्यूल फंक्शन किया गया है परिवर्तन एक रतन थीम पे स्टांडर फर्स्ट और सेकंड स्टांडर बच्चों ने पर्फॉर्मस दे रहे हैं और आदी से अभी लेटेस्ट टेक्नोलोजी के थीम पे सब्जी सब्जेक्ट पे पर्फॉर्मस दिया हुए उन्होंने अराउंट 200 स्टुडंट ने बाट लिया इसमां खबरों का दौर योई ही चलता रहेगा फिल्हाल वक्ते एक ब्रेक का नए वर्ष पर नए डाइरी चाहिए तो युगधर्म है ना हर कलर्स, डिजाइन्स और हर वर्क के लिए डाइरीज का वाइड कलेक्शन व्यापारी से लेकर बिसनस्मेन तक, स्टूडंट से लेकर हाउस वाइफ तक हर किसी के लिए उनकी जरुतों के मताबिक की डाइरी तुकानों से लेकर कॉर्पोरेट सेक्टर तक पसंद की जाती है युगधर्म की डाइरीज डाइरीज के साथ साथ हर तरह की स्टेशनरी, फाइल्स, फोल्डर्स भी युगधर्म में अविलिबल पडोद्रा के काला खोडा, गेंडा सर्कल, अकोटा, मकरपुरा, GIDC, मांडवी और निजामपुरा में हैं युगधर्म के ब्रांचेज युगधर्म स्टेशनरी, सिक्स, गार्दन व्यू कॉंप्लेक्स, काला खोडा सर्कल, साजी गंच, पडोद्रा बडोद्रा के शोर शराबे से दूर पंच्वटी के लीजियर एली रेस्टोरेंट एंड बैंकवेट में शुद्रशा कहारी खाने का लुद्फ फुठाईए क्योंकि यहां हर डिश है खास इतना ही नहीं, यहां प्यॉर जेन फुड भी अविलेबल पचास से साड़े तीस सो लोगों की कैपसिटी वाले वेल इंटीरियर बैंकवेट हॉल के साथ रूम फासिलिटी, ब्राइडल मेकप और स्टेज डेपोरिशन की भी सुविधाब होटल लीजर एली एंट बैंकवेट में देर सो से दो सो कार पार्किंग की फैसिलिटी कॉर्पोरेट बैक लंच तीन किलोमेटर तक फ्री होम डेलिवरी और टेक अवे पार्सल पर 10% डिसकाउंट पचास से बीस लोगों के स्मॉल गेट टुगेधर के लिए प्राइवेट डाइनिंग रूम और आउटडोर के ट्रींटी भी सुविधाब यहांका स्किल्ट बैनेजमेंट आपके हर मोके को बनाता है बेहत शांदार कोत्री उडा सरकल पर जल शुरू हो रहा है टेक अवे काउंटर लीजेर एली रेस्टोरेंट एंड बैंक वेट और आ स्क्वेर पंच्वटी रोड को रवा पडोतरा माना होटल्स एंड रिसॉर्ट राजस्थान में उदेपुर रनकपुर को करना हो एक्स्प्लोर या उत्रकन में रिशिकेश में करनी हो धार्मी क्यात्रा माना होटल्स आपके स्टे को बनाएंगे हमेशा के लिए याददार राजस्तान के अतिहासिक विरासत के बीच माना होटल्स का comfortable stay आपको कराएगा अध्भूतन भूती माना होटल्स के luxurious premium rooms और विलास है बेहत शांदार दिशिकेश की वादियों में माना होटल्स का home stay देता है शांदार घर का फील Next time plan your holidays with माना होटल्स Contact 8107-888800 गुज्रात के वरुधा में बरुडा हाइश्कूल बगी खाना द्वारा Annual Sports Meet का आयोजन किया गया विद्याले के ground पर आयोजित Annual Sports Meet में बड़ोदा हाइश्कूल के कक्षा 3 से कक्षा 8 तक के बच्चों ने भाग लिया इस खिलोचव में बच्चों द्वारा अलग अलग तरह के गेम्स में हिस्सा लिया गया यहाँ उपस्तित अभिभावकों ने इस करेक्रम का हिस्सा बन कर बच्चों का उत्सा बढ़ाया इस Annual Sports Meet में विद्याले के चात्र, अभिभावक, स्कूल स्टाफ, मेंबर्स और ट्रस्टी उपस्तित रहे अभिभावकों प्रॉपकों ने जपस्तित रहे आज बड़ोदा एसकूल बगी खाना में जिसमें केजी सेक्शन और प्री प्राइमरी सेक्शन के बच्चों के लिए बहुत ही अच्छा आवेजन स्कूल के द्वारा किया गया है और जो ये दिन है जो साल में एक बार आता है वो खुशियों का दिन है और मैंने आज तुबह यहां के देखा कि जितने भी यहां पर मेहमान जो गेस्ट बुलाए गए है सारे स्पोर्ट के स्टार है और इस स्कूल से रिलेटेड है और बहुत ही हर्सों उल्लास का माहौल देखके बहुत ही खुशी का अनुबग हुआ आज यहां बरोडा हाई स्कूल बगी खाना में एन्यूल स्पोर्ट्स डे आवर्निया जिनका मिनिंग होता है अविरत अन्स्टापेबल कायोजित किया गया है यहां पर तिसरी और से आठ प्लास के सब बच्चें 120 पार्टिसिपन्स यहां पर इस्पोर्ट्स एन्यूल डे भी उपस्तित है अज हमारा स्पोर्ट्स दे आज हमारा स्पोर्ट्स दे और वी विवेवन पर्सनलिटी और गुजरात इंडिया फ्रॉम इनस्ट्स पूल तो मोटिवेट आ यंग वन्स हमारे बहुत सब्सक्राइब तीम इवंस कर रहे हैं जो हमने पहले कर दिया तोड़ सब्सक्राइब पर्टिसिपेशन मोटन थाउजन स्टूजन से पार्टिसिपेट आइधर देन माच पास और ड्रिल और इन ट्रैक इवन्स बुजरात के वडुद्रा में डांडिया बाजार में स्थेथ कॉंग्रस का रहले में कॉंग्रस के 149 वे स्थापना दिवस पर कार कॉंग्रस प्रमुख रित्विक जोशी द्वारा किये गए लोग हित के कारियों की जानकारी दी गई और कॉंग्रेस का ध्वज फैराया गया नेताओं द्वारा एक दूसरे को मिठाई खिलाकर इस दिवस को उत्साह के साथ मनाया गया इस मौके पर वरुद्रा शेहर कॉं कॉंग्रेस स्थापना दिन की आपके माध्यम से सभी नगर जनों को वजय देता हूं कॉंग्रेस पार्टी के 138 साल 138 यहर्स यानि बहुत समय 28 डिसेंबर 880 में कॉंग्रेस पार्टी की स्थापना हुई व्योमेश चंद्र बैनर जी जो हमारे पहले अद्यक्ष बने आजादी मिली और आजादी के बाद जब पंडिट जवला लहरू इस डेस के प्रथम प्रदान मंत्री बने हम कल्प्ला की सकते हैं इस डेस में कुछ भी नहीं बनता था एक सूई भी नहीं बनती दी तब पंडिच जी ने इस देश की दूरा समभाली थी विश्वा की सबसे पुरानी डेमोप्राटिक पार्टी कॉंग्रेस का अज 138 यह कंपेट करके 139 फांडेशन ले हैं कॉंग्रेस ऑफिस में आज हमने फ्लाइग हुस्चिंग किया है इस चार्टेड विश्वाराज की बात होते होते संपूर्ण स्वराज की बात हुए भारत की आजादी में महित्वपूर्ण हिस्सा कॉंग्रेस भक्ष ने दिया उसके बाद भी जो देश में एक सुई नहीं बन दी थी वो देश को इस मुकाम पे लाने में कॉंग्रेस की सबसे बड़ी देन है और आज भी कॉंग्रेस पर हमेशा उसकी आइडियोलोजी यह रही है कि जो देश की रिक्वार्मेंट है उससाब से अपनी आइडियोलोजी में दीरे दीरे चेंज करके देश को आगे ले जाने की सब को एक साथ ले जाने की ना क्वालिटी की बात करते हैं सोशलिस्ट और डेमोक्रसी के प्रिंसिपल्स पे चलके देश के विखास और उन्नती की हमेशा बात करने वाले कॉंग्रेश पक्स क्या स्थापना दिन है कि इसकी स्थापना एक अंग्रेश चिलवात की बने मंगाली प्रमुक्रा साथ में दादा बई लगों जी है स्थेम के तमाम नेता हैं तमाम नेताओं ने मिलकर बहुततर नेता थे जिन्होंने इस पार्टी की रच्टाइब पिर अतना हुई कैसे और क्या धेता इसका सब्सक्राइब कि 1857 के अंदर जांसी की रानी ने एक गदर के मेरी जांसी नहीं दोगी तो अग्रेशों का जिलुम बढ़ गया था एक के बाद एक राज ले रहते लोगों के पर जिलुम कर रहे थे उसको भूलने का हाथ हमाम खतम कर रहे थे ऐसे समय के अंदर एक चिंदारी इस देश के आने के लिए फायर एनोसी समेथ की कई प्रक्रिया को ओनलाइन कर दिया है जिससे कई तरह की कमियों के चलते आर्किटेक्टर्स को समस्यों का सामना करना पड़ रहा है गुजरात के नागरिकों को सुविधा देने के लिए सरकार ने अलग-अलग तरीके के नियम बनाए है खासकर जब बिल्डिंगे बनानी होती है अलग-अलग कमर्शियल कांपलेक्स बनाने होते हैं और उसमें फायर एनोसी लेने की बात आती है या अन्य जो चीजे आती हैं जिसे अब ऑन-लाइन कर गया है सरकार की बनशा यही है कि ट्रांसपरंसी बनी रहे और सीधा-सीधा नागरिकों के साथ संबाध हो सके इस ऑन-लाइन प्रक्रिया में क्या दिक्कते आ रही है लोगों को क्या दिक्कते आ रही है और वो प्रक्रिया करने वाले विभागों से जुड़े हुए लोगों को क्या दिक्कते आ रही है वो भी हम जाने के ज़रू कोशिश करेंगे बडोगरा के ही एक architecture, मितिन कापडी मेरे साथ है और उनसे पूछेंगे कि ओनलाइन प्रक्रियास सरकार ने जो की है क्या उनके लिए सहूलियत वाली है या कहीं न कहीं complex है उन्हें दिकते आ रही है जैसे नागरी को दिकते आ रही है आर्किटेक्चरों को भी शायद आती ही होगी यह online सारे सिस्टम सरकार ने की है वो आपको सुवीदा जनक हुई है या कहीं न कहीं उससे आपको दिकते आ रही है नहीं सरकार ने जो किया है वो बहुत अच्छा सुवीदा जनक ही है लेकिन जो सिस्टम है online प्रोसेस जो सरकार ने निकाला है उस पर थोड़ा ध्यान दे तो बहुत अच्छा होगा इसका रीजन यह है कि सरकार ने जो online system निकाली है उसमें manmade mind use करने की ज़रुवत नहीं है software और जो बना है वो as per gdcr ही बना है अगर उसके अंदर कुछ भी approval के लिए upload करते हैं अगर वो case approval होके आता है तो उसके अंदर कोई officer या कोई भी department या कोई भी authority या फिर architect उसको कोई challenge कर नहीं सकते है वो clear होता है फिर भी थोड़े बहुत issues आते है department के तरफ से audits निकाली जा निकाल रहे है वो सही है या गलत है क्योंकि इसके अंदर क्या है कि gdcr का जो भी clause है वो सब already clarification है अभी इसमें क्या है जैसे कि कोई भी authority हो उनको सरकार ने परिपत्र किया है जो सरकार की ओपर तो कोई है नहीं अभी सरकार ने जो परिपत्र किया है उसके अंदर उनके responsibilities भी fix की है officers के L1, L2, L3 उनको भी dates दी है और साथ में उनको mail id भी दिया है कि अगर आप कुछ भी audit निकालते हो तो उसके अंदर पहले सरकार को बेजो clarification लो meanwhile you have to issue a preliminary permission order तो क्या है कि जो भी person permission के लिए जा रहा है वो आगे का काम कर सके अगर उनका जो भी audit से है वो clarify होता है कि वहां से authorating जो दिया है वो सही है तो they can rework and ask architect to reload that case जी जी इस तरह से procedure है लेकि इसमें थोड़ी बहुत तकलिफे आ रही है कि officers निकाल रहे हैं वो mails भी नहीं कर रहे है तो rework करते हैं तो हम surrender होके वापस फिर से case invert करके उसको चला ले रहे हैं अच्छा मतलब online होनी के बावजूद भी वो जो अधिकारियों का domination है वो कहीं न कहीं बना हुआ है है बना हुआ है कह सकते हैं कह सकते हैं यानि मनमानी अपने अपने हिसाफ से से नियमों को तोडने हिए हैं मनमान नहीं बहुचते हैं अभी एसा है कि ऑफिज्ट तो सब सरकार निकाल रही है अभी जो भी ऑफिसेश आते हैं सब अलग अलग तरीके के होता है हर एक का mind होता है हम उनको इतना ही रिक्वेस्ट करते हैं कि सरकार का जो भी परिपद्र ज कहीं ना कहीं उसमें जोड़ तोड़ करते हैं और इसलिए दिकतों का सामना नागरीख भी करते हैं और इस पूरे इंडस्री से जोड़े हुए लोग उपकी करते हैं अभी फायर नोसी भी नितिनबाई ओनलाइन कर दी गए है अभी सरकार ने नया हाँ उसके अंदर बताना पड़ता है कि आप क्या क्या एक्यूपमेंट कैसे कैसे है वह एस पर नोम से के नहीं ऐसा है अभी वह देखना पड़ेगा वह बाकिए स्टड़ी करनेगा लेकिन मेरे हिसाब से ऐसा है कि प्रोविशनल नोसी की ज़रूर इतनी ज़्यादा ज़रू भी हो सकती है फोरी बहुत इंटरफियर करना पड़ता है ड्रविशनल नोसी इक ऐसे किस नॉपब्ड़ात बना हुसक्त री हाईशे इलाज्गों में तो हैァ ही रिहाइशी यहाईशी बिल्डिंग में लेकिन कॉंपलेक्स में भी बहुत जादा दिक्कत है तो फाइर नोस कंप्लीट करने में बिल्डर को क्या ध्यान रखता है ताकि मैं लोगों को समझाने के कोशिश कर रही हूं कि यह सारी चीजे हो तभी आप उस बिल्डिंग में इसके लिए क्या है जो भी कॉमर्शिल बिल्डिंग से एपार्टमेंट्स बनते हैं उसके अंदर फायर कंसल्टन में फायर का जो इंसिदेंट्स हो रहा है वो ना हो कम हो तो वो बहुत अच्छा बिल्कुल यानि कहीं न कहीं लोगों की जान के साथ खिलबार कई बार कोई कुछ बिल्डर अपनी थोड़े से फायदे के लिए करते हैं उस पर लगांकसने की कोशिश है मुझे लगता है इ वो एक दिक्कत है काफी दिक्कत आती है सर्वर वर्क नहीं कर रहा है वो अगर हो जाए ना तो इससे बेस्ट कोई आइटन ही नहीं है यह करना ही चाहिए लेकिन कुछ रिजन के वज़े से हम भी थग जाते हैं एस अन आर्किडेक विया सपोस्ट तो गीव दारी आंसर सरकार ने बोला है डोकुमेंटेशन का अपलोड करो तुम जो भी ओडिटर उनको वो दे दो यहां तो फाइल रिवोग करते हैं तो नए आईडी से वापस रिलोड करना परता है फिर से नया पैसा भरना परता है कभी-कभी तो जुना पैसा वो हो भी नहीं रहा है हमेशा फिर क्या करना परता हैं वो एक दिक्कत आ रही है भी देखते रहे हैं कि यहां हम वही बाते चर्चा में लेते हैं जिसे हमें लगता है कि आप तक पहुंचाना जरूरी है देखते रहिए विएना गुजरात के गिर सोमनात के उना में बिना डॉक्यमेंट्स के आधार कार्ड बनाकर दिये जाने के घोटाले का परदाफाश हुआ है गिर सोमनात के उना में बस टेन के सामने दर्बारी आधार नाम की दुकान में बिना किसी डॉक्यमेंट के आधार कार्ड बना कर दिये जाने का घोटाला सामने आया है ये घोटाला पिछले दो सालों से जारी है NBC पुलिस को मिली जानकारी के आधार पर सर्च ओपरेशन चला कर रेड की गई पुलिस द्वारा इस समगर मामले में असलम शेक, शबिर सुम्रा और जावेद को हिरासत में लिया गया पुलिस द्वारा दुकान और घर में एक ही नंबर के दो आधार कार्ट, कॉम्पिटर, लैमिनेशन मशीन, लैपटॉप, सहित का मुद्धा माल जब्त किया गया आरोपी द्वारा डाटा को डिलीट कर दिया गया था जिसके चलते डाटा रिकावर करने टेक्निकल मदद ली जाएगी तीनों आरोपी अवे रिमान पर हैं, उनके द्वारा एक आधार कार्ट बनाने के लिए 1200 से लेकर 1000 रुपे की मान की जाती थी आरोपी आधार कार्ट अप्ता तो पुरा अवगर नाधार कार्ट बनावे दिया आधार ने बात्मीन आधार आधार निकारी वही पिलादेग प्रोग तापास परी अनने त्यार पची उनमा काते जाय व्यक्तिया तवेनितिया आएं ने दुकानू पर एना खरे रेड करी कुवा में 3 आरोपी आपकड़ा असलम इसमाइल सेख, सब्बीर, सुम्रा अने जावे दुरुपे पुरोग आ अलोको ना डोकुमेंट्स चेक करता छिल्ला बे वरस्मा बे वरस्तिया आश्वा पड़े चालो करें दिया रेक्वीसमा अने बे वरस्मा अत्यार सुती मां त करीनी बनावा माय रहा है डूपलिकेट पूरावा मां ए नगरपालिकानो दुपलिकेट दाख लोगो करो कोई अन्यनु अधर कार्ड अत्वा अन्यनु बोटर कार्ड होई यहां फोटो चेंज करीना को घणा बदा नाना मोटी मोडस ओपरेंडी साथ है अन्या बदा अध लेकिन यहां मा सिता की कोई प्रतिमा नहीं होगी गरव ग्रह में विराजित होगी यह राम का वो सरूप होगा जिसमें 5 साल के बाल कूक्ष मदिर के जिस गर्ब ग्रह में राम लिला विराजेंगे, वहां पहुंचने के लिए 32 यन्या चड़नी पड़ेंगी सबसे खास बात ये है कि जो मूर्ती स्थापित होगी, वो उस स्वरूप की होगी जिसमें भगवान के शादी नहीं होई है यानि कि मुख्य मंदिर में आपको मा सिता की मूर्ती रज़र नहीं आएगी मुख्य मंदिर के अलावा जन्म भूमी परिसर में साथ और मंदिर बनवाए जा रहे हैं इन में भगवान राम के गुरू भ्रमर्शी, वशिष्ट, भ्रमरिशी, विश्वमित्र, महर्शी वालमिकी, अगत्थ सिमुनी, रामभक्त केवत, निशाद राज और माता शबरी के मंदिर शामिल है इन मंदिर का निर्माण 2024 तक पूरा हो जाएगा राम मंदिर के गर्व ग्रह तक जाने से पहले आपको लंबा रास्ता तै करना पड़ेगा मंदिर का प्रवेश पूर्व दिशा में बने सीह द्वार से होगा सीह द्वार से 32 सीर्य चड़कर सबसे पहले रंग मंडप मिलेगा यहां भगवान राम के जीवन से जुड़े चित्र और किरदार दिवारों पर उकेरे गए हैं रंग मंडप से आगे चलने पर निर्थ्य मंडप पड़ेगा गर्व ग्रह के सबसे नजदीख यहीं जगह है रंग मंडप में देवी देवताओं की मूर्तियां, रामायन की चौपाईयां, पत्थरों पर बहुत सुंदर्ता से उकेरी गई है रंग मंडप से आगे बढ़ने पर भगवान का गर्व ग्रह पड़ेगा यहीं पर 22 तारीक को PM मोधी, राम रला की प्राण प्रतिष्ठा करेंगे वीनम टीवी की खबरे अब आप यूट्यूब, फेस्बुक, इंस्टाग्राम के अलवा OTT प्लैटफॉर्म्स पर भी लाइव देख सकते हैं डेली हंट, चियो टीवी, वोड़ाफोन टीवी पर 24 खंटे वीनम टीवी आपके लिए उपलब्द है, तो देखते रहें वीनम टीवी वीनम नीज रूम से आज बस इतना ही कल फुम लाकात होगे, तब तक के लिए इसासर दीजे, नमस्कार